बहुत सारे लोगों का एक सवाल रहता है कि यार मेरे बैंक खाते में नाम गलत है, Adsense में मैंने नाम दूसरा डाल दिया, क्या मेरा payment aayega ya nahi, या मेरा Adsense में दूसरा नाम है, बैंक खाते में दूसरा नाम है, payment aayega ya nahi. तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर लीजिएगा। और कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो आप मुझे Instagram आईडी पर पूछ सकते हैं। मेरी Instagram आईडी है tyagi_g_tech_channel और वीडियो को like करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों मान लीजिए आपने Adsense account को किसी भी नाम से वेरीफाई कर रखा है, यानी आपने किसी भी नाम की आईडी Adsense account में अपलोड कर रखी है, उससे आपके payment का कोई ताल्लुक नहीं है। आप अपना payment किसी भी बैंक खाते में मंगा सकते हैं, अपने भाई के, बहन के, पापा के, मम्मी के, किसी के भी बैंक खाते में आप अपना payment मंगा सकते हैं, भले ही आपने Adsense किसी के भी नाम से मंगाया हो। दूसरी बात, अगर आपके bank account me आपके नाम की स्पेलिंग गलत भी है तो भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आपको payment मेथड में वही नाम डालना है जो आपके बैंक खाते में आपका नाम है। बाकी कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी Adsense account में और bank account में नाम अलग होने की वजह से। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को like कर देना, share कर देना और चैनल को subscribe कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for watching.